आज की इस दुनिया में सबसे ज़्यादा किसी चीज़ को ठेस पहुंची है, सबसे ज़्यादा उसका मूल्य गिरा है, तो वो भावनाएं हैं। हम भावनाओं का लास्ट हमारा वो क्या कहना चाहिए, प्रायोरिटी है, उसको छुपा देते हैं। हर एक के अंदर होती है, ऐसे नहीं कि मैं कुछ बहुत सेंसिटिव आदमी हूं, आप नहीं है, सब हैं, बराबर के हैं, एक दूसरे से ज्यादा हैं, लेकिन वो हमारी जीवन की लास्ट प्रायोरिटी हो गई है। उसी पर एक कवि, कवि लिखता है कि गली में भटकता हुआ आवारा कुत्ता होती हैं भावनाएं, उधर से गुजरता हुआ कोई राहगीर पत्थर मार देता है और तत्काल बेचारी आहत हो जाती है। गोदाम में पड़ा हुआ रुई का गट्ठर होती हैं भावनाएं, कोई चिंगारी कहीं से आती है और कुंद दिमागों के गोदाम में भावनाएं सुलगने लगती हैं। भूसे का ढेर होती हैं भावनाएं और बिना बुझाए फेंक देता है कोई बीड़ी का बचा हुआ टोटा और अफवाहों की हवाएं भावनाओं को भड़का देती हैं। एक पांच साल की उम्र में तनी हुई रस्सी पर चलने का करतब दिखाती बच्ची को देखकर आहत नहीं होती किसी की भी मंद बुद्धि भावनाएं। पांच साल की उम्र में तनी हुई रस्सी पर चलने का करतब दिखाती बच्ची को देखकर आहत नहीं होती किसी की भी मंद बुद्धि भावनाएं। कलाकार बलात्कार पीड़िता से बेहुदा सवाल करते वकील को सुनकर नहीं सुलगती नशे में मस्त धर्मांध लोगों की छिछली भावनाएं। एक साल से भी ज्यादा आंदोलित किसानों को देखते और बहत्तर किसानों की अकाल मृत्यु से नहीं भड़की किसी नेता की भावनाएं उस क्रूर काल में भी। राजनीति हो रही है भावनाओं की, बाजार में बिकने को रखी हैं, बिकने को रखी हैं भावनाएं, और नहीं बिकी तो सड़ गई, तो आहत होने लगती हैं भावनाएं। दुर्गंध मारती संकीर्ण भावनाओं के इस छद्म काल में मैं सद्भावनाएं ढूंढ रहा हूं, मैं सद्भावनाएं ढूंढ रहा हूं, लेकिन वो दूर दूर तक नहीं मिल पा रही हैं। धन्यवाद।